नमस्कार विद्यार्थियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Gyanodaya academy Hanumangarh junction के इस ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पर। रीट क्विज 2021 पाँच प्रश्न रोज जांचें अपनी तैयारी। लास्ट जो हमारा वीडियो आया था उसमें नीति निर्देशक तत्व का जो टॉपिक था हमारा कंप्लीट हो चुका था, उससे बाहर क्वेश्चन नहीं पूछे जाते। अब आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मूल कर्तव्य है, और इस प्रकार हम प्रस्तावना, मौलिक अधिकार, नीति निर्देशक तत्व को पूरा करते हुए आज मूल कर्तव्य की बात करेंगे। मूल कर्तव्य पे पाँच प्रश्न आपके लिए अपलोड कर रहा हूँ। सिंपल भी हैं, इजी भी हैं और इम्पोर्टेंट भी है। कितने प्रश्न आपको आते हैं आप चेक कर सकते हैं। तो आइए बात कर लेते हैं प्रश्न नंबर एक की। आपका प्रश्न नंबर एक है, मूल कर्तव्य संविधान के किस भाग में उल्लेखित है? जी हाँ, संविधान के कौन से भाग में मूल कर्तव्य जो है उल्लेखित है, ये आपको बताना है। प्रश्न नंबर दो की बात कर लेते हैं, मूल कर्तव्य का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो देखिए, मूल मौलिक कर्तव्य जो हमारे हैं वो संविधान के कौन से अनुच्छेद में उल्लेखित है, ये हमारा प्रश्न नंबर दो है। प्रश्न नंबर तीन की बात कर लेते हैं, मूल संविधान में मूल कर्तव्यों की संख्या कितनी थी? यानी कि जब संविधान लागू हुआ तब मूल कर्तव्यों की संख्या कितनी थी। प्रश्न नंबर चार, वर्तमान में संविधान में कुल कितने मूल कर्तव्य हैं? अगर हम वर्तमान परिस्थिति की बात करें तो संविधान में मूल कर्तव्यों की संख्या कितनी है, यह आपको बताना है। और अंतिम प्रश्न की बात कर लेते हैं, प्रश्न नंबर पाँच, नवीनतम मूल कर्तव्य कौन से संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया? देखिए, मूल अभी प्रश्न नंबर चार था, वर्तमान में कितने मूल कर्तव्य है, जो नवीनतम मूल कर्तव्य है, मौलिक कर्तव्य हमारा है, वो कौन से संविधान संशोधन के द्वारा संविधान के अंदर जोड़ा गया है। तो ये पाँच प्रश्न हैं आपके मूल कर्तव्य से संबंधित, आपको कितने आते हैं आप चेक कर सकते हैं। और आज एक मेरा लाइव वीडियो आएगा कि अभी जो 10th और 12th के पेपर जो बच्चों के रद्द हुए हैं उसके बारे में, तो अगर आपके भी कोई छोटे भाई बहन अगर हैं तो उन्हें बोलिए एक बजे Gyanodaya Academy Hanumangarh junction से लाइव जुड़ें। लाइव मैं आपको बताऊंगा कि अब 10th के बाद कैसे प्रमोट होंगे, क्या होगा और क्या नहीं होगा, पूरी डिटेल आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thank you.